हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए एक ऐसे नाश्ते की रेसिपी लेके आई हूँ जिसे आप कभी भी किसी भी टाइम बना सकते हो। एकदम लाइट होता है, खाने में कम तेल में बनता है और जल्दी बन जाता है और सभी को पसंद भी आता है। तो फिर देर किस बात की, चलिए बनाते हैं। इस रेसिपी को आज हम बनाएंगे चावल के आटे से। उसके लिए क्या करेंगे, आधा कप लेंगे चावल का आटा और ऐसे बोलेंगे तो चम्मच से तीन चम्मच मैं ले रही हूँ। और साथ में इसमें डालेंगे बेसन। बेसन डालने से इसका टेक्सचर बहुत ही बढ़िया आता है, इसलिए ज़्यादा नहीं डालना है, बस एक चम्मच ही डालना है। अब साथ में ही डाल देंगे एक छोटे साइज़ का कटा हुआ टमाटर। टमाटर डालना पूरी तरह ऑप्शनल है। और साथ में ही थोड़ा सा कटी हुई धनिया पत्ती डालेंगे और तीखा के लिए एक कटी हुई हरी मिर्ची डालेंगे। तीखा आप अपने अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हो। तो अब उस बाउल को हमने साइड में रख दिया है। अब दूसरी तरफ लेंगे तरोई। तरोई भी कहते हैं, कहीं परोर कहते हैं, कहीं डोड़का कहते हैं। आपके यहाँ इसे क्या कहा जाता है मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताएं। अब इसे हमने छील लिया है। छीलने के बाद क्या करेंगे, इसे एकदम बारीक में छोटे-छोटे में कट कर लेंगे। जितना छोटा हो सके उतने छोटे में कट करना है। तो देखिए हमने इसे एकदम छोटे-छोटे में कट कर लिया है बहुत ही अच्छी तरह से, और इसमें बीज नहीं है, एकदम सॉफ्ट है। अब जो हमने चावल आटा और बेसन रखा था ना मिक्स करके, अब उसमें ये कटा हुआ तरोई को डाल देंगे। डालने के बाद क्या करेंगे, मिक्स करेंगे। ये गर्मी का सब्जी होता है, इसमें बहुत ज़्यादा पानी होता है और शरीर को ठंडक भी मिलता है, इसलिए इस रेसिपी को आसानी से आप गर्मी में बना सकते हो और खाने में भी Tasty लगता है क्योंकि ये कम तेल में बन के रेडी हो जाता है। तो इसमें थोड़ा सा पहले पानी डाल देंगे, उसके बाद मिक्स करेंगे क्योंकि ड्राई है, नीचे गीला नहीं है, और पानी जब डालेंगे तो अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा। तो देखिए पूरी अच्छी तरह से ये मिक्स हो गया है, ड्राई भी हो गया है और चावल आटा रहने के कारण ये पूरा पानी भी सोख कर लिया है। तो अब इसमें डाल देते हैं नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। साथ में ही डाल देंगे एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर। हल्का सा कलर आए, पीलापन अच्छा दिखता है। और आधा चम्मच डाल देंगे धनिया जीरा पाउडर। अब इन सारी चीज़ों को पहले मिक्स कर लेंगे। तो अभी तो ड्राई लग रहा है, गीला नहीं लग रहा है, तो ज़रूरत पड़ेगा उस हिसाब से पानी भी डालेंगे। तो ये बहुत ज़्यादा सख्त है, इतना सख्त में नहीं बनेगा, तो थोड़ा सा और पानी डाल देते हैं। थोड़ा सा गीला हो जाएगा ना तो आसानी से बनेगा। एकदम हेल्दी रेसिपी है और Tasty भी लगता है खाने में, और मॉर्निंग के ब्रेकफास्ट में आप आसानी से बना सकते हो। यहाँ तक कि आप डिनर में भी इसे बना के खा सकते हो। और गर्मी के दिनों में एकदम लाइट खाना पसंद आता है तो आप इस रेसिपी को एकदम इजी वे में बना सकते हो। तो अब ये मिक्सचर रेडी हो गया, तो चलते हैं फिर नाश्ता बनाने की ओर। तो आज हम इस नाश्ते को तवे में बनाएंगे। उसके लिए एक तवा गरम करेंगे और तवा में थोड़ा सा तेल डालेंगे। अभी तवा गरम हो गया है तो गरम तवा में क्या करेंगे, एक एक चम्मच इस तरह से घोल को डालेंगे। चम्मच से ही फैलाना है, हाथ लगाने की ज़रूरत नहीं, आसानी से चम्मच से ही हो जाएगा। तो छोटे-छोटे साइज़ का बनाएंगे तो एक बार में तीन पीस चार पीस आप आसानी से बना सकते हो, और यदि बड़े साइज़ का बना रहे हो तो एक पीस भी बना सकते हो।
तो अब सीखने के लिए थोड़ी देर के लिए छोड़ देते हैं। तो अब एक साइड सीख चुका है हल्का हल्का। तो अब क्या करेंगे, थोड़ा सा तेल डालेंगे। तेल डाल के, ज़्यादा तेल नहीं डालने की ज़रूरत है, थोड़ा थोड़ा तेल डाल के फिर से पलट लेंगे। तो पलटने के बाद आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर कितना ज़्यादा बढ़िया दिख रहा है, बहुत ही अच्छी तरह से सिक चुका है। तो फिर दूसरे साइड भी सेम इसी तरह से सेक लेंगे। तो दूसरे साइड भी क्या करेंगे, थोड़ा थोड़ा तेल डालेंगे, बस अब अच्छी तरह से सेक लेंगे। इसमें इतनी हरी सब्जियां डली हुई है कि बच्चे जो नई सब्जियां खाना पसंद करते हैं आप उसे भी इस तरह से बना के खिला सकते हैं कि पता ही नहीं चलेगा कि इसमें सब्जी से बना हुआ है। तो अब दोनों साइड अच्छी तरह से सिक चुका है। तो क्या करेंगे, अब निकाल लेंगे इसे और बाकी का भी सेम इसी तरह से सेक लेंगे। तो सिंपल एकदम चटपटा सा नाश्ता बन के रेडी हो गया, एकदम सॉफ्ट लगता है और कम तेल में बन जाता है। अभी गर्मी के दिन में आसानी से आप इसे बना सकते हो। तो फ्रेंड्स, अगर आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।